प्यारे बच्चों, आपका हमारे YouTube channel Academia Ambala में स्वागत है। आज हम कक्षा सातवीं की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो की कविता पाठ बोर और बरखा का अध्ययन करेंगे, जिसमें भोर यानी प्रातः और बरखा यानी वर्षा, बारिश, उसके विषय में मीराबाई के द्वारा लिखे हुए पद हैं। बोर और बरखा मीराबाई द्वारा रचित दो पद हैं। पहले पद में मीराबाई ने बोर के समय यानी प्रातःकाल के समय श्री कृष्ण जी को नींद से जगाने का उल्लेख किया है। दूसरे पद में सावन के बादलों द्वारा बरखा का उल्लेख है, जिसमें मीरा का मन कृष्ण के आने की खुशी में आनंद मंगल गा रहा है। आइए हम अब इस कविता को पढ़ेंगे। जागो बंसी वारे ललना, जागो मेरे प्यारे, रजनी बीती भोर भयो है, घर घर खुले किवारे। आई गोपी दही मथत, सुनियत है कंगना के झनकारे। उठो लाल जी भोर भयो है, सुर नर ठाडे द्वारे। ग्वाल बाल सब करत कुलाहल, जय जय शब्द उचारई। माखन रोटी हाथ महलीनी, गौवन के रखवारे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, शरण आयो को तारे। आइए अब हम इस पद की व्याख्या पढ़ेंगे। प्रसंग प्रस्तुत पद हमारी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो में संकलित मीराबाई द्वारा रचित भोर और बरखा नामक पदावली से ली गई है। इसमें प्रभात के समय यानी प्रातःकाल के समय में श्री कृष्ण को जगाने का प्रयास किया जा रहा है। व्याख्या, माँ यशोदा अपने प्रिय लाल कृष्ण जी को जगाते हुए कहती है कि हे वंशी वाले, बांसुरी बजाने वाले कान्हा, जागो, रात बीत गई है, सुबह हो गई है, घर घर लोगों ने दरवाजे खोल दिए हैं, गोपियों ने दही मथना शुरू कर दिया है, जिसमें उनके जो कंगन हैं उनकी झनकार सुनाई दे रही है। अर्थात सुबह हो गई है, सब लोगों ने अपनी दिनचर्या शुरू कर दी है और जो गोपियां हैं वो दही मथ रही हैं। दही मथने से यानी माखन बना रही हैं और उनके जो हाथों की आवाज़ आ रही है दही मथने की, उनके कंगन की झनकार जो है वो सुनाई दे रही है। उठो ललना, सुबह हो गई है, देवता और मनुष्य सब द्वार पर खड़े हैं। क्यों खड़े हैं? क्योंकि वह आपके दर्शन करने के लिए खड़े हैं। ग्वालों के बच्चे शोर मचा रहे हैं और तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं। मीरा बाई कहती है कि माखन रोटी हाथ में लेकर वे तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। गौओं की रक्षा करने वाले मेरे गिरिधर नागर, आप शरण में आए हुए लोगों का उद्धार करो। अर्थात उन्हों उन लोगों को पार उतारो, उनका उद्धार करो। दूसरा पद है, बरसे बदरिया सावन की, सावन की मन भावन की, सावन में उम गयो मेरा मनवा, भनक सुनी हरियावन की। उमड़ घुमड़ चहु दिस से आया, दामिन दमकई झर लावन की, नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे, शीतल पवन सुहावन की। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, आनंद मंगल गावन की। आइए अब इस पद की हम व्याख्या करते हैं। इस पद में मीराबाई ने भोर और बरखा, यानी इसमें भोर का वर्णन हो चुका है, अब बरखा यानी दूसरे पद में बरखा वर्षा का वर्णन किया है कि इसमें सावन के समय श्री कृष्ण जी के आने की आहट का उल्लेख किया है। व्याख्या, मीराबाई कहती हैं कि सावन के महीने में मन को मोह लेने वाले बादल हैं, वो बरस रहे हैं। ऐसे में जब से श्री कृष्ण के आने की आहट मेरे कानों में पड़ी है, यानी कि यह आहट पड़ी है कि श्री कृष्ण भगवान आएंगे, तब से मेरे मन में उमंग भरी हुई है। बादल उमड़ घुमड़ कर चारों दिशाओं से आ रहे हैं, बिजली चमक रही है और वर्षा की जो झड़ी है लगी हुई है। झड़ी लगना अर्थात लगातार जो है वो बारिश हो रही है, वो रुक नहीं रही है। बादलों से नन्ही नन्ही बूंदें बरस रही हैं और ठंडी सुहावनी मन भावन यानी सुहावनी जो मन को अच्छे लगने वाली हवा वह बह रही है। मीराबाई अपने प्रभु गिरधर गोपाल के आने की खुशी में सुखद और मंगल गीत गाना चाहती है। अब हम इन प्रश्नों, कुछ प्रश्नों के उत्तर हैं जो आप स्वयं करेंगे। बंसी वारे ललना मोरे प्यारे लाल जी कहते हुए यशोदा माँ किसे जगाने का प्रयास करती है? मीरा को सावन मन भावन क्यों लगने लगा? श्री कृष्ण को गिरधर क्यों कहा जाता है? पाठ के आधार पर सावन की क्या विशेषताएं बताई गई हैं वह लिखिए। धन्यवाद।